Draw a line and draw a line L and draw another line M parallel to L at a distance of 4.3 centimetre from it. Same question है, लेकिन हम इसको सॉल्व कर दें, कहेगी आपके किसी बहुत किसी बहुत सारे बच्चा को डाउट रहती है, इसलिए अभी सॉल्व कर देता हूं, ठीक है। तो देखिए, तो क्या करेंगे, सेम प्रोसीजर, तो हम क्या करेंगे, एक लाइन, एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, एक लाइन ड्रॉ कर दिया, ठीक है। और इस लाइन मान लेते हैं ये कौन सा लाइन है, ये लाइन जो है एल लाइन है, ठीक है। और कह रहा है कि एल लाइन से 4.3 से 4.3 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे एक लाइन ड्रॉ करनी है जो कि एम होगा और वह पैरेलल टू एल होनी चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फिर वही प्रोसीजर, हम यहाँ पे दो पॉइंट मार्क करेंगे, एक पॉइंट यहाँ पे, एक पॉइंट यहाँ पे, और दोनों पे 90 डिग्री, 90 डिग्री एंगल फॉर्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखिए, तो हम क्या करेंगे, इसको एज ए सेंटर लेके एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लिया, ठीक है, सेमी सर्कल ड्रॉ कर लिया, ठीक है। इसको भी एज ए सेंटर लेके, सेंटर लेके, चलो इसको, इसको पहले कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेंटर लेके एक आर कट करेंगे, ठीक है, सेंटर लेके एक आर कट करेंगे, फिर इसको एज ए सेंटर लेके, सेंटर लेके एक आर कट करेंगे, ठीक है। तो आपको पहले बताया है कि एक आर कट करोगे तो 60 डिग्री, दूसरा आर कट करोगे 20 डिग्री, लेकिन हमें चाहिए 90 डिग्री। तो 90 डिग्री के लिए क्या करेंगे, तो यह हमारा लाइन हो गया, ये टोटल, ये इस पॉइंट को और इस पॉइंट को लाइन सेगमेंट ज्वाइन करेंगे तो यह हमारा एंगल 60 डिग्री होगा, और इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो यह एंगल हमारा 120 होगा, लेकिन हमें 90 चाहिए तो 60 यहां तक हो गया और इसको हाफ कर देंगे 30 हो जाएगा, 60 का हाफ 30 होता है। तो अब क्या करेंगे, इसको एज ए सेंटर लेके हम एक ऊपर आर कट करेंगे और इसको एज ए सेंटर लेके फिर ऊपर एक आर कट करेंगे, और जहां पे दोनों आर्क इंटरसेक्ट करेगा उस पॉइंट को मार्क करेंगे और लाइन और स्केल के हेल्प से जो होता है दोनों को ज्वाइन करेंगे, ठीक है। ठीक है, हमने ज्वाइन कर दिया। इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूं, क्या पता कहीं और बड़ा लाइन होगा, ठीक है, ओके। अब क्या करेंगे, तो देखिए अब यहाँ पे सेम प्रोसीजर जो हमने यहाँ पे किया, यहाँ पे भी वही प्रोसीजर हम यहाँ पे भी करेंगे, ठीक है। तो देखिए एक लाइन ड्रॉ कर दिया और फिर इस जहां पे आर, ये, ये आर्क, ये सेमी सर्कल और लाइन कट किया, उसको एज ए सेंटर लेके हम एक आर कट कर दिया, ठीक है, एक लाइन कट, फिर उसके बाद एक और कट कर दिया, ठीक है। तो ये 60 या 60 120 हो गया, लेकिन हमें चाहिए कितना, 90, तो यहां तक 60 हो गया और इसको हाफ कर देंगे तो 90 हो जाएगा। तो दोनों जगह 90 डिग्री हमको एंगल फॉर्म करना था, यहाँ पे एक आर कट कर दिया और इसको एज ए सेंटर लेके, इसको एज ए सेंटर लेके हम क्या करेंगे, एक आर कट करेंगे। तो एक आर कट किया तो देख रहे हैं कि यहाँ पे पॉइंट मार्क हुआ है, ठीक है। तो अब स्केल लेके हम क्या करेंगे, दोनों पॉइंट को मिला देंगे, ठीक है।
तो दोनों पॉइंट को मिला देंगे तो देखेंगे कि हमारा दोनों एंगल, ये भी कितना 90 है, ये भी 90 है, ठीक है। तो अब हमें चाहिए कितना दूसरा एक लाइन, वह 4.3 सेंटीमीटर पे। तो हम स्केल लेंगे और यहाँ पे जो होता है, मान लेते हैं यहाँ पे नहीं विजिबल हो रहा है तो इसमें तो विजिबल होगा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से जो होता है देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे 4.3, देखिएगा 4.3, ठीक है, 4.3, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको एज ए सेंटर लेंगे, मतलब यहाँ पे ये जो कंपास की नीडल है यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है, और रख के एक आर कट करेंगे, ठीक है। सेम इसको एज सेंटर लेके एक आर कट करेंगे, ठीक है। देख रहे हैं ये लाइन दोनों कहाँ कट हुआ है, यहाँ पे कट हुआ है और यहाँ पे कट हुआ है। तो अब क्या करेंगे, एक स्केल लेंगे और दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे, ठीक है, दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे। तो देखेंगे कि ये लाइन और ये लाइन जो एम लाइन है, ये दोनों क्या है, ये एल लाइन और एम लाइन क्या है, पैरेलल है। और एल लाइन जो है, एम लाइन जो है एल लाइन से कितना है, 4.3 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए अगर हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है। Okay, thank you friends.